नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। इतिहास की इस कड़ी में आज हमारी ये इतिहास की आठवीं वीडियो है। इससे पहली जो वीडियो डाली हमने वो डाली है आपके सिंधु घाटी सभ्यता की। आज हमारी जो वीडियो है वो है वैदिक सभ्यता यानी वैदिक काल, ठीक है। परीक्षा की दृष्टि से ये दोनों जो काल हैं, जो सभ्यता है, वैदिक सभ्यता और आपकी सिंधु घाटी सभ्यता, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इन दोनों टॉपिकों से चाहे आप कांस्टेबल के एग्ज़ाम को ले लो या फिर आप यूपीएससी को ले लो, कांस्टेबल से और यूपीएससी तक ये जो दोनों टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो जीएस है वो आपके दिल्ली पुलिस या एसएससी का अन्य कोई एग्ज़ाम हो, स्टेट पुलिस हो, आपका railway का कोई भी एग्ज़ाम हो, आरपीएफ हो, ग्रुप डी हो या फिर ntpc हो, सभी के लिए रिलेवेंट है, ठीक है। सभी का एनालाइज करने के बाद बहुत सारी मेहनत लग रही है इसमें, बहुत सारा समय मेरा ऐसे ही जा रहा है एनालाइज करने में कि और एग्जाम की गहराई को मापने में, ठीक है भाई। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है भाई वैदिक सभ्यता, ठीक है। वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे हम। वैदिक सभ्यता जो वैदिक काल माना जाता है वो माना जाता है 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व तक। 600 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व का मैं बता ही चुका हूं पहले, ईसा पूर्व होता है घटते हुए क्रम में, और यदि यहाँ पर ईसवी होता, ईसवी होता है वो होता है बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। अच्छा, ये ये दो भागों में बांटा जाता है, इसे दो खंडों में बांटा जाता है, एक वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल। वैदिक काल का जो समय था वो था 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक। उधर उत्तर वैदिक काल का समय था। इस सभ्यता के जो निर्माता थे वो थे आर्य, जिसका अर्थ होता था, जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठ, ठीक है। इस जो सभ्यता के जो वैदिक काल थी, वैदिक सभ्यता थी, उसके निर्माता आर्य थे, जिनका जो अर्थ श्रेष्ठ होता है, और उनका निवास स्थान था मध्य एशिया। जो मध्य एशिया निवास स्थान है वो बताया गया है मैक्स मूलर के द्वारा। अच्छा, निवास स्थान से संबंधित एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि आर्यों का निवास स्थान उत्तरी ध्रुव, आर्यों का निवास स्थान उत्तरी ध्रुव जो है किसके द्वारा बताया गया है? ये बताया गया है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा जो आर्यों का निवास स्थान उत्तरी ध्रुव बताया गया है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इनका जो क्षेत्र विस्तार था वो था सप्त सिंधव, सप्त सिंधव, ये चीज देखेंगे हम अभी, ठीक है। जो ये सभ्यता थी वो ग्रामीण थी और इनका जो जीवन था वो कबीला ही था, कबीले के रूप में ये लोग रहते थे, ठीक है। अब देख लेते हैं सप्त सिंधव के बारे में, ठीक है। सप्त सिंधव से क्या मतलब है? मतलब ये जो क्षेत्र था वो था सात नदियों के बीच का क्षेत्र। क्या था? जैसे पंजाब है, पंजाब पांच नदियों के बीच का क्षेत्र, जैसे सिंधु, झेलम, चनाब, रावी, व्यास, सतलज, ठीक है, जो वर्तमान पंजाब है। वहीं पर पहले क्या था, ये सप्त सैंधव बोला जाता था। ये क्षेत्र जो, क्षेत्र का जो विस्तार विस्तार है, सप्त सैंधव में माना जाता था। सप्त सैंधव से मतलब ये सात नदियाँ थी यहाँ पर, सात नदी थी। कौन कौन सी? वर्तमान की सिंधु, झेलम, चनाब, रावी, व्यास, सतलज और सरस्वती, ठीक है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इनका वैदिक नाम पूछ लिया जाता है। जैसे सिंधु का वैदिक नाम था हिरण्यवती, झेलम का था वितस्ता, चनाब का था अष्टकनी, रावी का था पौरुषणी, व्यास का था विपाशा, सतलुज का था सतुद्री और सरस्वती का था नदीत्मा, ठीक है। देखो याद कैसे करेंगे, देखो सरस्वती का नदीत्मा, इसे याद कर सकते हैं क्योंकि धार्मिक नाम है ये, तो नदीत्मा नदियों की आत्मा कहा गया, ठीक है। देखो सतलुज में से से लगा हुआ है, से से सतलुज, से से सतुद्री, ठीक है। व्यास में यहाँ पर वे और यहाँ पर वी है, वे है, दोनों मैच खा रहा है, व्यास और विपाशा। आगे का चिनाब, तो इसमें भी नए और इसमें भी नए, ठीक है, चिनाब और अस्कनी, ठीक है। आगे पता चलता है इसका, आगे है जो वैदिक सभ्यता का, के जो वैदिक सभ्यता के जो स्रोत क्या है। वैदिक सभ्यता के बारे में स्रोत हमें मिलते हैं, दो तरह के स्रोत मिलते हैं, एक स्रोत है साहित्यिक स्रोत और एक स्रोत है पुरातात्विक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में क्या है, चार वेद हैं जो कि प्रमुख स्रोत है, छह वेदांग हैं, 108 उपनिषद हैं जिनमें से प्रमाणिक हैं बारह ही, ठीक है, पुराण है अठारह पुराण है, ठीक है। ये सारी चीज हम आगे विस्तृत रूप से भी देखेंगे। यदि पुरातात्विक स्रोतों की बात की जाए तो एक अभिलेख मिलता है बोगज कोई अभिलेख, जो कि चौदह सौ बीसी का माना जाता है। मध्य एशिया में एक देश पड़ता है तुर्की, ठीक है, तुर्की में ये अभिलेख मिलता है। इसमें उल्लेख मिला है देवताओं के बारे में, इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य, इन देवताओं के बारे में जो बोगज कोई अभिलेख है उसमें विवरण मिलता है। पुरातत्विक स्रोत में एक, अब एक जो स्रोत है वो है मृदभांड। मृदभांड दो प्रकार के थे, एक जो पूर्व वैदिक काल का था वो गैरिक मृदभांड था और उत्तर वैदिक काल का था वो चित्र मृदभांड था, ठीक है, जिस पर चित्र जो उकेरे गए हैं। ये अपने स्रोत के बारे में जानकारी ले ली। अब इन स्रोतों को देखेंगे। इन स्रोतों में सबसे पहले देखो, सबसे पहले देखते हैं, अच्छा वेद के बारे में जानकारी लें। वेद जो है, वेद को श्रुति कहा गया है। वेद को क्या कहा गया है, क्वेश्चन ये पूछा गया है, वेद को श्रुति कहा गया है, जिसका अर्थ क्या होता है, वेद का अर्थ होता है क्या होता है, ज्ञान। आर्य का अर्थ क्या था, श्रेष्ठ था। वेद का अर्थ क्या है, ज्ञान है। वेदों की संख्या कितनी है, चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। जो पहले तीन वेदों को वेद त्रयी कहा गया है, वेद त्रयी कहा गया है। और जो वेदों का जो संकलन करता कौन था, वो थे व्यादवेश। वो कौन थे, वेद व्यास। कौन थे, महर्षि वेदव्यास इन वेदों के संकलन करता थे। अब बात करते हैं बारी बारी से एक एक वेद की। सबसे पहले है, सबसे पहले है ऋग्वेद।
ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है और इसकी लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है, ठीक है। अच्छा, इसकी जो समानता है, इसकी जो तुलना है वो ईरानी ग्रंथ है एक जैन अवेस्ता, उससे की गई है, ठीक है। इसमें दस मंडल दिए गए हैं। ये जो ऋग्वेद है दस मंडल दिए गए हैं, जिसमें सबसे नया जो मंडल है वो पहला और दसवां है। क्वेश्चन इससे बहुत बार पूछा गया है कि ऋग्वेद में सबसे नया मंडल कौन सा है? पहला और दसवां मंडल। इसके तीसरे जो मंडल में, इसके तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र दिया गया है जो विश्वामित्र द्वारा रचित है और किसे समर्पित है? सूर्य देव को समर्पित है। ये क्वेश्चन दोनों पूछे गए हैं। तीसरे मंडल में विश्वामित्र द्वारा लिखा गया है गायत्री मंत्र और सूर्यदेव को समर्पित है। वहीं पर सातवें मंडल में दशराज युद्ध के बारे में भी उल्लेख मिलता है जो कि रावी नदी पर मिलता है, जो कि रावी नदी पर मिलता है, जो पहले किस नाम से जानी जाती थी? पौरुषणी के नाम से जानी जाती थी, ठीक है। राजा कौन थे? सुदास राजा थे, सुदास राजा थे, ठीक है। आगे है नौवा मंडल। नौवे मंडल में सोम देवता का उल्लेख है। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि सोम देवता का उल्लेख किस मंडल में मिलता है? नौवे में। और वहीं दसवां मंडल जो है, दसवें मंडल में वर्ण व्यवस्था बताई गई है। वर्ण व्यवस्था के बारे में विवरण है और इसे क्या है? पुरुष सूक्त कहा गया है। दसवें मंडल को पुरुष सूक्त कहा गया है। ये चारों मंडल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनसे क्या है क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इसके बारे में और जानकारी। देखो जो ऋग्वेद, देखो जो ऋग्वेद का जो अध्येता होता था, अध्येता जो होता था उसे होता बोला जाता था, होता या फिर होत्र, ठीक है। 1028 मंत्र दिए गए हैं जिन्हें सूक्त भी कहा जाता है। 1028 सूक्त दिए गए हैं, ठीक है। अब देखते हैं ऋग्वेद के देवताओं के बारे में, देवताओं के बारे में देखेंगे। देवता देखो, सबसे महत्वपूर्ण देवता थे इंद्र। इसे इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंद्र सबसे महत्वपूर्ण देवता थे। इन्हें अन्य नाम से जाना गया पुरंदर। किस नाम से? पुरंदर के नाम से जाना गया है। इनके लिए, इंद्र के लिए 250 श्लोक दिए गए हैं आपके ऋग्वेद में। और इन्हें देवता माना गया है, युद्ध का देवता और वर्षा का देवता। क्वेश्चन बहुत गहराई से पूछे गए हैं इसमें। इंद्र को युद्ध और वर्षा दोनों का देवता माना गया है, इन्हें पुरंदर कहा गया है और इनके लिए ऋग्वेद में 250 श्लोक दिए गए हैं। अब आ जाते हैं सोम देवता, ये इन्हें वनस्पति का देवता कहा गया है। क्वेश्चन ये भी पूछा गया है। आगे है वरुण। वरुण को समुद्र का देवता कहा गया है, वरुण को समुद्र का देवता कहा गया है। वहीं अग्नि को, अग्नि को मध्यस्थता का देवता कहा गया है, मतलब मीडिएटर कहा गया है। अगर किसी में युद्ध होता था और मीडिएटर का काम कौन करते थे? अग्नि, ठीक है। वही जो अग्नि थे वो दूसरे प्रमुख, इनका जो स्थान था वो सेकंड नंबर पर आता था। पहले नंबर पर कौन थे? भगवान इंद्र थे और दूसरे नंबर पर अग्नि थे। वहीं अश्विनी जो है उन्हें चिकित्सा का देवता माना गया है, चिकित्सा का देवता माना गया है।
ऋग्वेद का उपवेद क्या है? आयुर्वेद है, ठीक है। और उपनिषद क्या है इनके? उपनिषद हैं दो, एक कौशतकीय कौशतकीय और एक ऐतरेय है। कौशतकीय और ऐतरेय दो इसके क्या है? उपनिषद हैं। आगे आ जाता है सामवेद, दूसरा वेद है सामवेद। देखो, सामवेद को संगीत का वेद कहा गया है। सबसे पहली बार इसमें सात स्वरों का प्रयोग हुआ था। सात स्वरों का सबसे पहली बार सारे गामा पाधा निसा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो सामवेद के मंत्र को गाने वाला या पर अध्येता जो होता था उसे उद्गाता कहा था, उद्गाता कहते थे। वहीं पर ऋग्वेद में क्या होता था? होता होता था, और यहाँ पर उद्गाता होता था। सामवेद के पहले दृष्टा कौन थे? प्रथम दृष्टा कौन थे? जैमिनी, जो वेदव्यास के शिष्य थे। सामवेद की चार शाखाएँ मिली हैं, कौथुमीय, जैमिनीय और राणानी राणायनीय। कौथुमीय, जैमिनीय और राणायनीय, ठीक है। जो सामवेद का उपवेद है गंधर्ववेद, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है गंधर्ववेद किसका जो उपवेद है, किसका है? सामवेद का उपवेद है। सामवेद हो गया हमारा, सामवेद से इतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे आ जाता है यजुर्वेद। देखो यजुर्वेद, यजुर्वेद जो है वो गद्य और पद्य दोनों शैलियों में है। क्वेश्चन पूछा जाता है वह कौन सा वेद है जिसकी शैली गद्य और पद्य दोनों है, ठीक है। अच्छा, कौन सा है? यजुर्वेद है। इसके दो भाग हैं, एक कृष्ण यजुर्वेद और एक शुक्ल, ठीक है। इसके दो भाग हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद, ठीक है। इसकी जो संहिता है, संहिता को वाजसनेय कहा गया है। संहिता को क्या कहा गया है? वाजसनेय कहा गया है, ठीक है। यजुर्वेद का जो अध्येता होता था उसे बोला गया है अर्ध्वयु, ठीक है। इसका उपवेद कौन सा है देखें, इसका उपवेद जो है वो है धनुर्वेद। यजुर्वेद का उपवेद धनुर्वेद है, जिसमें युद्ध कला के बारे में विवरण मिलता है, ठीक है। देखो यजुर्वेद में यज्ञ की विधियाँ मिलती हैं। किसकी यज्ञ की विधियाँ मिलती हैं? इसमें सबसे पहले उल्लेख हुआ है कौन से यज्ञ का? राजसूय यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ का। राजसूय यज्ञ और वाजपेयी यज्ञ का सबसे पहले उल्लेख किसमें मिलता है? यजुर्वेद में मिलता है, ठीक है। आगे देखो, आगे आ जाता है हमारा चौथा वेद अथर्ववेद। चौथा वेद अथर्ववेद। इसके पहले जो दृष्टा थे वो थे अथर्वा ऋषि, इस वजह से इनके नाम पर ही इसका नाम अथर्व वेद रखा गया। अन्य नाम क्या है इसका? अथर्ववेद का ब्रह्मवेद है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्रह्मवेद किस वेद का अन्य नाम है, ठीक है। इसमें क्या क्या दिया है? इसमें जादू टोना वशीकरण ये चीजें सम्मिलित हैं, ठीक है। ये बहुत बार चीज पूछी जाती है। इसका जो अध्येता होता था उसे ब्रह्मा कहा जाता था। वहीं पर देखो अन्य नाम ब्रह्मदेव है ना, और इसको क्या कहा जाता था? ब्रह्मा कहा जाता था। इसका उपवेद क्या है? इसका उपवेद है शिल्पवेद है। इसमें जो विवरण दिया गया है प्रजापति की पुत्री कौन बताई गई है? सभा और समिति। इनके बारे में आगे हम पढ़ेंगे।
इसमें क्या है, परीक्षित को मृत्युलोक का देवता बताया गया है। भगवान परीक्षित को मृत्युलोक का देवता बताया गया है किसमें? अथर्ववेद में। आगे देखेंगे, आगे अन्य तथ्य देखते हैं। देखो सबसे पहले देखते हैं विदर्थ के बारे में। विदर्थ क्या है? विदर्थ क्या था? राजा की सहायता हेतु एक संस्था थी, सबसे प्राचीन संस्था है विदर्थ, ठीक है, जिसमें महिला भी शामिल होती थी। इसमें ये इसका क्या काम होता था? और लूट, उपज और लूट का जो बंटवारा किया जाता था, ठीक है, राजा के साथ, ठीक है। सबसे प्राचीन संस्था, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। आगे बात करते हैं समिति की। समिति सबसे बड़ी संस्था है, विदर्थ सबसे प्राचीन संस्था है और समिति सबसे बड़ी संस्था है, इसमें भी महिलाएं शामिल होती थी। वहीं सभा की बात करें तो सभा कुलीनों की संस्था होती थी, कुलीन मतलब अमीर लोगों की संस्था होती थी। यहां पर जो वैदिक काल में पुत्री के लिए दुहिता शब्द का प्रयोग किया गया है, किसका? दुहिता शब्द का। वहीं विदुषी, जो वैदिक काल में विदुषी थी, अपला, घोषा, लोपा, मुद्रा और पोलमी, इन सभी से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अमाजू जो है, अमाजू शब्द प्रयोग किया गया है जो जो स्त्री आजीवन अविवाहित होती थी, जो स्त्री आजीवन अविवाहित रहती थी उसे अमाजू के नाम से जाना गया है। देखो वैदिक काल में चार आश्रमों के बारे में जानकारी मिलती है। चार आश्रम क्या क्या बताए गए हैं? चार आश्रम है ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, जिसमें से गृहस्थ आश्रम को सबसे अच्छा बताया गया है। इसमें जो है वैदिक काल में बलि जो शब्द है वो प्रयोग किया गया था स्वेच्छा पूर्वक दिया गया कर, यानी टैक्स, ठीक है। जो स्वेच्छा पूर्वक कर जो दिया जाता था उसे बलि कहा जाता था वैदिक काल में, ठीक है भाई। अब आगे बात करते हैं, देखो इसमें इस काल में जो रत्नन होता था, रत्नन कहते थे किसके लिए? अधिकारी को, अधिकारी को रत्नन कहा जाता था। समाज की बात करें तो समाज समतावादी था, वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी, ठीक है। परिवार या कुल है वो सबसे छोटी इकाई थी समाज की, संयुक्त परिवार था और पितृसत्तात्मक था। कैसा था? पितृसत्तात्मक था। वही हमने सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ा है कि समाज कैसा होता है, मातृसत्तात्मक होते, होता है, क्योंकि वहां पर देवी की पूजा की जाती थी, वनस्पति देवी की। आर्थिक स्थिति की बात करें तो आजीविका के लिए पशुपालन किया जाता था। गाय जो है, गाय को अधन्या कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अधन्या। व्यापार वस्तु विनिमय प्रणाली पर आधारित था। मैंने आपको बताया कि वस्तु विनिमय प्रणाली जो है क्या होती है, मैंने समझाया है आपको, आपको सिंधु घाटी सभ्यता में।
अब आगे देखते हैं, अब बात करते हैं उत्तर वैदिक काल की। देखो उत्तर वैदिक काल में आकर क्या स्थिति चेंज होती है। ये इसका जो समय था 1000 से लेकर 600 बीसी तक था। यहाँ पर क्या होता है, जो जन था वो जनपद बन गए। जन क्या बन गए, जनपद बन गए। राजा की शक्ति में वृद्धि हुई और जो राजा है वो वंशानुगत चुने जाने लगे, वंशानुगत चुने जाने लगे। और जो यहाँ पर टैक्स था यानी कर था, कर जो है नियमित कर दिया गया, कर जो है नियमित कर दिया गया कि ये कर देना ही देना है। परिवार सबसे छोटी इकाई होती थी, उसके ऊपर होता था गाँव, गाँव के ऊपर होता था विश्व और विश्व के ऊपर होता था जनपद, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो है जो उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आ जाती है, वर्ण व्यवस्था आ जाती है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, जिनमें ब्राह्मणों को सबसे ऊपर माना जाता था। और इसमें उत्तर वैदिक काल में आकर सोलह संस्कार आ जाते हैं, जन्म से लेकर मरण तक सोलह संस्कार आ जाते हैं, उनका विवरण इसमें मिलता है। अब स्त्रियों की दशा देखते हैं। इसमें जो स्त्रियों स्त्रियों की दशा में परिवर्तन होता है, यहाँ पर प्रथा आ जाती है, पर्दा प्रथा आ जाती है और दहेज प्रथा आ जाती है। दहेज प्रथा पर्दा प्रथा यहाँ पर आ जाती है उत्तर वैदिक काल में आकर। और स्त्रियों को जो है सभी दुखों का कारण माना गया है, स्त्रियों को सभी दुखों का कारण माना गया है उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में विदुषी थी मैत्रेयी, गार्गी और कात्यायनी। वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल दोनों की विदुषियों को क्लियर रखें, ठीक है, दोनों से क्वेश्चन आ जाता है। इसमें क्या थी, मैत्रेयी, गार्गी और कात्यायनी। जीवन यापन देखते हैं, जीवन यापन देखते हैं। कृषि, कृषि की जाने लगी। काठक, काठक संहिता में 24 बैलों के हल का जो उल्लेख मिलता है। पशुपालन किया जाने लगा, जिसमें पशुओं में सबसे महत्वपूर्ण होता था घोड़ा। नगरीकरण शुरू क्या है, नगरीकरण शुरू हो गया। व्यापार वही वस्तु विनिमय प्रणाली पर आधारित था। इसमें फसल बोई जाने लगी, जिसके साक्ष्य मिलते हैं धान और गेहूँ के, धान और गेहूँ के साक्ष्य मिलते हैं। अब यहाँ पर आकर देवता चेंज हो जाते हैं, प्रमुख देवता हो जाते हैं प्रजापति, प्रजापति हो जाते हैं। और यहाँ पर पूषण जो है, पूषण जो है शूद्रों के देवता हो जाते हैं। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, भगवान पूषण शूद्रों के देवता हो जाते हैं। और यहाँ पर क्या है, मूर्ति पूजा होने लगी। उत्तर वैदिक काल में आकर मूर्ति पूजा होने लगी। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। उत्तर वैदिक काल में आकर देखो कर्मकांडों की वृद्धि हुई। यहाँ पर यज्ञ होने लगे तीन प्रकार के, एक राजसूय यज्ञ, एक वाजपेयी यज्ञ और एक अश्वमेध यज्ञ। राजसूय यज्ञ किया जाता था प्रतिष्ठा के लिए, जैसे कि कोई राज्याभिषेक हो रहा है तो राजसूय यज्ञ किया जाएगा। वाजपेयी यज्ञ किया जाता था शक्ति प्रदर्शन के लिए और अश्वमेध यज्ञ किया जाता था राज्य के विस्तार के लिए, ठीक है। भगवान राम ने भी, भगवान राम ने भी अश्वमेध यज्ञ कराया था, जो कि लवकुश ने पकड़ लिया था उनका घोड़ा, ठीक है। इसमें ऐसा, ऐसा होता था जब तक कोई घोड़ा नहीं पकड़ेगा और घोड़ा जितने राज्य से होकर गुजर जाएगा वो राज्य उसी राजा के अधीन हो जाता था। यदि उसको युद्ध लड़ना तो घोड़ा पकड़ लिया जाता था। अब जो जो यज्ञ कराता था वो उससे फिर युद्ध करता था, ठीक है भाई। आगे देखते हैं, उत्तर वैदिक काल में आकर क्या है, लोहा खोज लिया जाता है, आपको पता है, साक्ष्य मिलते हैं कहां से? अतरंजी खेड़ा से। कहां से? मेरठ के अतरंजी खेड़ा से लोहे के साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। जिसका नाम लोहे को क्या कहा गया है? श्याम अयस्क क्या कहा गया है? क्या? श्याम अयस्क। वही तांबे और कांसे को अयस्क कहा गया है। यहां पर क्या है, प्रस्थानत्रयी ग्रंथ, तीन प्रस्थानत्रयी ग्रंथ बताए गए हैं, भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र और उपनिषद। तीन प्रस्थान त्रयी ग्रंथ। आगे देखो, यहां पर क्या है, जो उत्तर वैदिक काल में आकर रुद्र जो है, रुद्र की पूजा होती थी पशुओं के देवता के रूप में। रुद्र किसका रूप था? भगवान शिव का। उनकी पूजा किसके रूप में होती थी? पशुओं के देवता के रूप में, पशुओं के देवता के रूप में। यह क्वेश्चन पूछा गया है भाई। अब बात करते हैं उपनिषदों की। वेद पढ़ लिया हमने, उपनिषदों की बात करते हैं। देखो, उपनिषदों को एक अन्य चीज भी कहा गया है, वेदांत कहा गया है, वेदांत, जिनकी संख्या कितनी है? 108 है। ज्ञान मार्गी रचनाएं हैं। मुंडको उपनिषद जो है उसे सत्य में भी जीते लिया गया है। कठोपनिषद से जो, कठोपनिषद में जो है नचिकेता और यम का संवाद मिलता है। वहीं धारण्य उपनिषद में याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद मिलता है, जो संवाद मिलता है। आगे देखेंगे, आगे बात की गई व्याकरण। देखो, व्याकरण की जो पहली रचना थी, मैं आपको पहले भी एक बार बताया है, व्याकरण की पहली रचना थी वो थी पाणिनि की अष्टाध्यायी। इसी पर, अष्टाध्यायी पर ही पतंजलि ने महाभाष्य महाभाष्य लिखी, महाभाष्य ये टीका लिखी थी। ये टीका लिखी थी किस पर? अष्टाध्यायी पर लिखी थी, ठीक है। पुराणों की बात करते हैं तो पुराणों के जो संकलन करता थे वो लोमहर्ष और उग्र श्रवा थे, ठीक है, जिनकी संख्या कितनी है? अठारह है। मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन पुराण है जो कि सातवाहन वंश के समय में संकलित हुआ। विष्णु पुराण मौर्य वंश के समय का है और वायु पुराण जो है वो गुप्त वंश के समय का है। इनका समय काल पूछ लिया जाता है पुराणों का। अब बात करते हैं स्मृतियों की। स्मृतियां जो है वो धर्मशास्त्र हैं। क्या है? स्मृतियों को धर्मशास्त्र कहा गया है। मनुस्मृति जो है शुंग काल में संकलित हुई और ये सबसे प्राचीन है मनुस्मृति, ठीक है भाई। अब दर्शन की बात करते हैं। जो भारतीय दर्शन है उसका जो निर्माण है षड दर्शन से हुआ है। ऐसा भी कहा जाता है कि भारतीय जो दर्शन है वो उपनिषदों पर आधारित है। किस पर? उपनिषदों पर आधारित है। क्वेश्चन एक बार परीक्षा में पूछा गया है। उपनिषदों पर भारत का जो दर्शन है वो आधारित है। दर्शन देखते हैं। दर्शन देखो, भारत में छह दर्शनों का विवरण मिलता है। कितने का? छह दर्शन विद्यालयों का।
कौन कौन से हैं देखो, एक सांख्य दर्शन, जो जिस सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? कपिल मुनि थे। न्याय दर्शन के गौतम थे, योग दर्शन के पतंजलि थे, वैशेषिक दर्शन के कणाद थे, महर्षि कणाद, पूर्व मीमांसा के जैमिनी थे और उत्तर मीमांसा के बादरायण थे। कौन थे? बादरायण। इनसे पूछ लिया जाता है कि उत्तर मीमांसा किसके द्वारा लिखा गया? बादरायण के द्वारा। ठीक है भाई, ये रहा हमारा वैदिक काल। हमने पूरा, अब इसे पढ़ने के बाद आप कोई भी परीक्षा का पेपर उठाइए, कोई भी प्रीवियस ईयर उठाइए, ठीक है, आप कोई भी मॉक उठाइए, वैदिक सभ्यता से आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।